हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्त बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको parivartani ekadashi, जिसे कि vaman ekadashi और जिसे कि jaljhulni ekadashi भी कहते हैं, तो इस एकादशी की बहुत ही सरल पूजा हम आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस एकादशी को parivartani ekadashi इसलिए कहा जाता है क्योंकि भगवान विष्णु जी जो कि चार महीने के लिए क्षीर सागर में सोए हुए हैं, वो इस एकादशी पे करवट बदलते हैं, जिस तो इसलिए इस एकादशी का नाम parivartani ekadashi है। और इस एकादशी के दिन एक गलती भूल कर भी ना करें, वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम पूजा विधि जानेंगे। तो क्योंकि एकादशी में चावलों का प्रयोग नहीं होता है, तो सफ़ेद तिलों का आसन देते हुए हम भगवान को विराजमान करेंगे। अच्छा, आज के दिन वामन अवतार की पूजा की जाती है भगवान विष्णु जी के, लेकिन अगर आपके पास वामन अवतार की कोई फ़ोटो या मूर्ति नहीं है तो आप घर में विराजमान लक्ष्मी नारायण भगवान की और लड्डू गोपाल की, शालिग्राम जी की या फिर राधा कृष्ण जी की एकादशी के दिन पूजा कर सकते हैं। और आपको ध्यान ये ज़रूर रखना है कि vaman ekadashi में माता लक्ष्मी की पूजा आपको ज़रूर से करनी है। तो हमने लक्ष्मी नारायण भगवान का फ़ोटो रख लिया है। आपके पास अगर मूर्ति हो तो आप उन्हें पंचामृत या फिर कच्चे दूध से स्नान ज़रूर कराएं। तो यहाँ पे हम गणेश जी को और लड्डू गोपाल जी को कच्चे दूध से स्नान करा रहे हैं। अच्छा, अब हम जान लेते हैं ये व्रत हमें किस दिन रखना है और पारण का समय क्या रहेगा। तो 2024 में vaman ekadashi का व्रत 14 सितंबर को रखा जाएगा। दिन पड़ रहा है शनिवार का। और पारण का समय भी आप नोट कर लीजिए। तो 15 सितंबर दिन पड़ रहा है रविवार का। इस दिन सुबह में आपको छः बजकर के पाँच मिनट से लेके नौ बजकर के दस मिनट के बीच में पारण कर लेना है, यानी कि अपने व्रत को खोल लेना है। क्योंकि फ्रेंड्स, एकादशी तिथि में पारण का विशेष महत्व होता है। अगर सही समय पे व्रत ना खोला जाए तो हमें एकादशी व्रत करने का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, parivartani ekadashi बहुत ही बड़ी एकादशी मानी जाती है क्योंकि चातुर्मास के बीच में आती है ये एकादशी। दूसरा, प्रभु आज के दिन करवट लेते हैं और कहते हैं parivartani ekadashi का व्रत करने से समस्त पापों का तो नाश होता ही है, मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है, साथ ही वाजपेयी यज्ञ करने के समान फल मिलता है। और क्योंकि आज के दिन माता लक्ष्मी जी का पूजन भी किया जाता है तो माता की कृपा से हम सभी को सुख समृद्धि वैभव की प्राप्ति होती है। अच्छा, एकादशी की पूजा सुबह में ही की जाती है। सुबह में ही आप चाहें घर के मंदिर में या फिर चौकी लगा के पूजा करें, और जितनी जल्दी हो सके एकादशी की पूजा हमें कर लेनी चाहिए। और अगर आज के दिन आप अपने घर में अखंड दीपक जलाते हैं तो ऐसा करना भी बहुत अच्छा होता है।
तो यहाँ पर देखिए हमने अपने लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार कर दिया है, चंदन का तिलक कर दिया है, ठाकुर जी को इत्र लगा देंगे। अच्छा, इत्र लगाने से हमारा शुक्र ग्रह अच्छा होता है और भगवान को, देवी देवताओं को इत्र की सुगंध बेहद प्रिय है। तो लड्डू गोपाल जी को भी देखिए हम उनके सिंहासन पर विराजमान कर देते हैं। और लड्डू गोपाल जी को एकादशी के दिन आप खिले खिले रंगों के ही वस्त्र पहनाएं, पीला, गुलाबी, ठीक है, नीला और काला रंग एकादशी तिथि में ना पहनाएं। तो हमने देखिए तिलों का आसन दे के दीपक को भी रख लिया है और सबसे पहले पूजा में हमें दीपक ही प्रज्वलित करना चाहिए। और गणपति जी को भी हमने विराजमान कर लिया है। साथ ही देखिए जो व्रत कथा की किताब होती है उसे भी पूजा में ज़रूर रख लें। अच्छा, अगर आप ये पूजा घर के मंदिर में कर रहे हैं तो तो गणपति जी होंगे ही, लेकिन अगर आप अलग से चौकी लगा रहे हैं तो गणेश जी को ज़रूर से विराजमान करें। अब उसके बाद देखिए वस्त्र रूपी कलावा हम अर्पित कर रहे हैं, जिसमें कि हमने इत्र लगा लिया है और लक्ष्मी नारायण भगवान जी को भी हमने वस्त्र रूपी कलावा अर्पित किया है। उसके बाद गणेश जी को देखिए हमने चंदन से, रोली से तिलक किया, तिल चढ़ाए हैं, लाल रंग का फूल चढ़ाया है और दूर्वा हो तो ज़रूर चढ़ाएं। उसके बाद देखिए लक्ष्मी नारायण भगवान जी को भी हमने तिलक किया है चंदन से, रोली से और तिल चढ़ा दिए हैं। साथ ही तुलसी पत्र चढ़ाना बिल्कुल ना भूलें, लेकिन ध्यान रहे कि एकादशी से एक दिन पहले ही तुलसी तोड़ के रख लें, क्योंकि एकादशी के दिन तुलसी तोड़ी नहीं जाती है। उसके बाद जो भी फूल हों आपके पास वो चढ़ाएं, पीले फूल ज़रूर चढ़ाएं, फूल माला हो तो वो अर्पित कर सकते हैं और अगर फूल ना भी हो तो खाली तिल चढ़ा के भी आप पूजन कर सकते हैं। दीपक में थोड़े से तिल ज़रूर डालें। जैसे जैसे तिल चटकते हैं वैसे वैसे हमारे दुखों का नाश होता है। उसके बाद हम भोग अर्पित कर रहे हैं तो भोग में आज के दिन खीरे का भोग आपको ज़रूर लगाना है। और यहाँ पे हमने लड्डू गोपाल जी को ताज़ा ताज़ा माखन का भोग लगाया है, एक पात्र में जल भर के रख दिया है। तुलसी आप भोग में ज़रूर से डाल दें। और भोग में आपको जो भी फल मिल जाएं, सेब, केले, कोई भी फल आप भोग लगा सकते हैं। दूध से बनी मिठाई का भोग लगा सकते हैं, मखाने की खीर का आप भोग लगा सकते हैं, पंचमेवे का भोग लगा सकते हैं, लेकिन अन्न का भोग नहीं लगाया जाता। उसके बाद हाथ में तिल और पुष्प लेके व्रत की कथा हमें ज़रूर पढ़नी है। अगर पढ़ने का समय ना हो तो फिर आप मोबाइल पे भी सुन सकते हैं। और जो पुष्प थे वो भगवान को अर्पित कर दिए। इसके बाद हम भगवान की कपूर से आरती कर रहे हैं। आप चाहें तो घी के दीपक से भी कर सकते हैं। उसके बाद आरती को ठंडा करें, भगवान को आरती दें, खुद भी आरती लें, घर के सभी सदस्य, और उसके बाद कुछ दक्षिणा भगवान को ज़रूर अर्पित करें। अच्छा, क्योंकि parivartani ekadashi शनिवार के दिन पड़ी है तो इस दिन आप पीपल पूजा ज़रूर करें। सुबह में मीठा जल अर्पित करें पीपल पे, संध्या के समय दीपक जलाएं, तुलसी माता में भी दीप ज़रूर जलाएं, घर की दहलीज पे संध्या के समय दीपक ज़रूर जलाएं और पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना कर लें और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए भगवान से विनती करें।
अच्छा, ध्यान आपको ये रखना है कि vaman ekadashi यानी कि जो parivartani ekadashi है, आज के दिन आपको किसी को भी मुंह मांगा दान नहीं देना है। मतलब आप अपनी इच्छा से जो दान करना चाहते हैं वो दें, लेकिन आज के दिन किसी की मनचाही चीज़ का दान ना करें। और शाम के समय भी भगवान की आरती करें, भोग लगाएं और जितना हो सके भगवान के नामों का जाप करें। चौकी अगले दिन ही हटाई जाएगी पारण करने के बाद। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर।